नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है निमरा अहमद का और इसका टाइटल है Pak public crying as Elon Musk and 30 plus biggest nations openly support India for UNSC, मतलब यूनाइटेड नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबर के लिए। तो जी बिल्कुल, एलन मस्क ने बाकायदा Twitter पे इस बात, मतलब एक्स पे इसकी <laughs> जानकारी दी। उन्होंने कहा, किसी को जवाब दे रहे थे वो, तो उन्होंने कहा कि यार कितना ख़राब लगता है कि Bharat जैसा देश जो इतना बड़ा देश है और इतना पावरफुल देश है, वो जो है United national nation security council में, सुरक्षा परिषद में नहीं है। तो इसे बहुत बड़े मैसेज के तौर पर देखा जा रहा है कि दुनिया के सबसे अमीर तरीन इंसान ने, जो अमेरिकी है, उसने ये बात कही है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि थिंकिंग जो है ओवरऑल उस गलियारे में क्या चल रही है। चलिए इस पर पाकिस्तान के लोगों का रिएक्शन देखने लायक होगा। Let's see.
आज हम बात करने वाले हैं एलॉन मस्क की एक ट्वीट वायरल हुई है। एलॉन मस्क ने ओपनली एक स्टेटमेंट दिया है कि यूएनएससी में Bharat की परमानेंट सीट नहीं है, ये तो एक मजाक हो गया। इनडायरेक्टली वो ये कहना चाह रहे थे कि यूएनएससी में Bharat को परमानेंट सीट मिलनी चाहिए, वीटो पावर Bharat के नाम होनी चाहिए। चाइना हर महाज पर जाकर खलल डालता है, हर महाज पर जाकर ओपोजिशन का मुजाहिरा करता है कि Bharat को वीटो पावर नहीं मिलनी चाहिए, लेकिन एलॉन मस्क ने क्लियर सपोर्ट अपनी Bharat के साथ जो है वो शो किया। ट्वीट आप स्क्रीन पर भी क्लियरली देख सकते हैं और पाकिस्तानी अवाम से भी इसका रिएक्शन लेंगे और जानेंगे कि अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान इस रेस में क्यों इतना पीछे है। आए बढ़ते हैं पाकिस्तानी अवाम की जानिब, उनसे उनके Reviews लेते हैं और मिलते हैं वीडियो के एंड पे।
अच्छा देखें, बहुत सी चीज़ें हैं। सबसे पहली तो बात ये है कि आप एक मुसलमान मुल्क हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आप एक मुसलमान मुल्क हैं और दूसरे नंबर पे आप एक अटॉमिक पावर हैं। आपको क्यों देंगे वो? क्या किसी और मुसलमान को उन्होंने वीटो पावर दी है? फिर नंबर दो, आप देखें Bharat जो है वो आबादी के लिहाज से एक बहुत बड़ा मुल्क है।
एक बात मैं ऐड करना चाहूँगी, सॉरी आपकी बात को काट रही हूँ। आप वीटो पावर उसको मिलती है जिसकी इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग होती है। देखिए आपकी बात ठीक है, हम एटॉमिक पावर है, लेकिन इकोनॉमी को देख रही है अभी दुनिया।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। आज से पाँच साल पहले Bharat की इकोनॉमी कहाँ पे थी?
अभी तो पांचवें नंबर पर है, उससे पहले काफी पीछे।
पाँच साल पहले बताइए कहाँ पे थी? पाँच साल पहले डाउन थी ना। हमारे मुकाबला मतलब थोड़ा सा डिफरेंस था, ज़्यादा नहीं था।
क्या बात कर रहे हैं यार आप? पांच साल पहले हमारी इकॉनमी और आपकी इकॉनमी में अंतर नहीं था। अरे भाई साहब, छिहत्तर साल से बहुत बड़ा अंतर है आपकी इकॉनमी में और हमारी इकॉनमी में। जाकर जरा डेटा पढ़ा कीजिए, ऐसे ही दाएं बाएं सुनकर व्हाट्सएप फॉरवर्ड आप पाकर ऐसे मत बोल दिया कीजिए, या जो आपकी मीडिया में बातें बताई जाती हैं। आपकी और हमारी इकॉनमी में जमीन आसमान का अंतर रहा है शुरू से। कौन सी दुनिया में है साहब आप? हिस्ट्री जाकर पढ़िए आपकी और हमारी इकॉनमी की। <laughs>
था डिफरेंस।
मगर मगर देखें उस वक्त भी ये आज से बल्कि सात साल पहले भी ये बातें हो रही थी कि Bharat को वीटो पावर का हक मिलना चाहिए।
दरअसल ये 2014
उसकी उसकी देखें उसकी एक बहुत बड़ी रीज़न है। क्या Bharat में एक ज़माने में सत्रह आज़ादी की तहरीकें चल रही थी, मिज़ोरम, नागालैंड, कश्मीर, खालिस्तान और इवन इनका जो आसाम और बंगाल है वहाँ पे भी चल रही थी। क्या कभी अक़वाम मुत्तहिदा ने या जो आपके पावरफुल कंट्रीज़ हैं, क्या उन्होंने उस तरीके से मजम्मत की इंडिया की जिस तरीके से पाकिस्तान में की जाती है? आप यहाँ पे फिर रही हैं, क्या पाकिस्तान में आपको कोई इंसानी हकूक़ की बहुत बड़ी खिलाफ वर्जी नज़र आती है? बराए नाम सी चंद चंद जगहों पे है, मगर जब उनके बयानात
आपकी कंट्री है इत्तू सी, और अभी सबसे बड़ा, अभी इस्लामाबाद में दो महीने से ज्यादा बलोच महिलाएं बैठी रहीं और आपकी सरकार ने उनसे बात तक करना सही नहीं समझा, उनकी बातें नहीं सुनी। बेचारे वो जा रहे हैं, चले गए और ये कह के गए हैं कि इस्लामाबाद ने हमें पराया कर दिया है।
और सबसे बड़ी बात, आपने इसकी औरत को दहशतगर्द करार दिया, आपने इसको यहाँ पे कैद किया। आपको क्या लगता है कि आप एक अच्छा पैगाम दे रहे हैं? ये पैगाम ये औरतें पहुँचाएंगी और हर घर पहुँचाएंगी, हर इलाके पहुँचाएंगी। और हमारे यहाँ एक खूबसूरत हमारी तारीख़ का एक हिस्सा ये भी है कि हम यादाश्तों में और लोरियों में अपनी तारीख़ बताते हैं। जब हम यहाँ पे थे, जो हमारे साथ हुआ, पीछे बलूचिस्तान में सैकड़ों की तादाद में शायरों ने हमारे साथ जो हुआ उसको लिख लिख लिया और ये और भी लिखेंगे, हम लिखते रहेंगे इसको। ये हमारी यादाश्तों का हिस्सा रहेगा, ये हमारी तारीख़ का हिस्सा रहेगा, इसको हम अपना लिटरेचर का हिस्सा बनाएंगे कि जो हमारे साथ इस साठ दिनों में हुआ, जो इन औरतों के साथ हुआ, वो हमारी आने वाली नस्लें भी नहीं भूलेंगी।
कैसी बात कर रहे हैं आप? आपसे सेवन टाइम्स बड़ा देश है हमारा। आपके यहां बलूचिस्तान में आजादी की तहरीक, आपके यहां केपीके में आजादी की तहरीक, आपके यहां सिंधु देश में आजादी की तहरीक, कहां कहां बताऊं मैं? <laughs> आजादी की तहरीक, वाह। फिर कहा हुआ कि नहीं, हम चूंकि मुसलमान देश हैं तो इसलिए हमारे खिलाफ बड़ी साजिशें होती हैं सर, हर कोई हमारे खिलाफ साजिश करता है। अरे आप गिनती में नहीं है कहीं बॉस, कौन साजिश करेगा आपके खिलाफ?
ने इंसानी हकूक़ वालों के जब आप ह्यूमन राइट्स वालों के बयानात सुने तो वो तो कहते हैं इस तरीके से बात करते हैं जैसे पाकिस्तान में सरेआम लोगों के गले उतारे जा रहे हों। इंडिया को क्यों नहीं करते? रीज़न इकोनॉमी
बेसिकली दर्द आपका यही है। अरे भाई साहब, झूठी बात पे नहीं होगा ना, दर्द आपका यही है कि हमारे ही पिछवाड़े पे डंडा क्यों पड़ रहा है, Bharat को भी पड़ना चाहिए। अरे तो तुम अपना ऐसा कुछ बना लो, Bharat ने जो जुगाड़ लगाया वो भी तुम कर लो, कर लो भाई कुछ। रोका किसने है तुम्हें ऐसा करने से?
नहीं है। हम मुसलमान मुल्क है ना, हमारा तो सबसे बड़ा गुनाह ये है, हम मुसलमान मुल्क है।
मेरी बात सुने, ये छोड़ दे, सऊदीया की बड़ी ठाट है, दुबई की बड़ी है वो।
तो सऊदीया सऊदीया देखिए सऊदीया की बात नहीं होती क्या?
सुने मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, अभी एटॉमिक मुल्क की बात ना करें,
क्या सऊदीया के इंसानी हकूक की बात नहीं होती?
क्यों होती है? देखिए एक मिनट, मेरी बात सुन, अब मेरी तो बात सुन ले, आपने अपने Reviews दे दिए।
हमेशा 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 बात की जाती है जी।
देखिए सऊदीया की बड़ी इज्जत है, जितने इस्लामिक ममालिक हैं उनकी इज्जत है। अभी दुनिया में आप कहते हैं ना कि हमें मुसलमान होने की वजह से टारगेट किया जाता है, आप ये ना बोले, आप पाकिस्तानी नाम लें, पाकिस्तानी बोले, पाकिस्तानी को टारगेट करते हैं,
सो सऊदी अरब सऊदी अरब की जो इज्जत है वो उस वक्त से बनी है जब उसने अपनी थोड़ी सी पॉलिसियां बदली हैं, ठीक है ना।
मॉडर्नाइज किए हैं।
पॉलिसियां जब बदली तो उनका एक डिफरेंट अब उनका ना इमेज बन चुका है, उससे पहले तो नहीं थी। उससे पहले तो वो ये कहते थे कि ये सऊदीयन इस्लामी सज़ाएं क्यों देते हैं, ये हाथ क्यों काटते हैं, ये आ, दे रहे हैं ना अभी, मगर मगर अब वो बात उस तरीके से उस तरीके से उन पे नहीं हो रही।
वो अभी भी देते हैं, अभी भी देते हैं वो। मैं आपको बताती हूँ, आपको पता क्यों कर लग रहा है, क्योंकि वो
इकोनॉमी तो उनकी पहले भी स्ट्रांग थी।
आपके तरीके से बात की जाए, मतलब आप जो कहें वही काम यूनाइटेड नेशन और बाकी लोग कर लें। अच्छा, मैं आपसे कहता हूं कुछ काम आप मेरे हिसाब से काम करेंगे? अगर मैं कुछ कहूं तो आप मेरे हिसाब से चलेंगे, मेरे हिसाब से अपना घर चलाएंगे? नहीं करेंगे ना। तो फिर आप लोग ये कैसे सोच लेते हो कि मैं जो समझ रहा हूं मेरे हिसाब से ये काम होना चाहिए था, और वो चूंकि यूएन ने मेरे हिसाब से काम नहीं किया है तो ये गलत काम कर रहे हैं। कौन हो बे तुम ये बोलने वाले? बोलते रहो, रोते रहो, छिहत्तर साल से रो तो रहे हो तुम लोग, क्योंकि तुम लोग को बात समझ में नहीं आती है, लेवल ही नहीं वो समझने का।
अपने मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए वहाँ पर डिफरेंट सेक्टर्स में ग्रोथ कर रहे हैं। हालांकि अभी भी वहाँ पर शरई निज़ाम है, चोरी करने वाले का हाथ काटा जाता है, ज़िना करने वाले को कोड़े मारे जाते हैं, फांसी दी जाती है, अभी भी वहाँ का निज़ाम यही है। लेकिन बात ये सुनिए, मोहम्मद बिन सलमान की आप बात कर रहे हैं ना, तो उन्होंने पॉलिसी सिर्फ इसलिए अपडेट की ताकि इकोनॉमी को थोड़ी ग्रोथ मिली।
एमबीएस है ना जी,
फॉर एग्जांपल उन्होंने औरतों को ड्राइविंग लाइसेंस दे दिया, वो इसीलिए ताकि उनकी इकोनॉमी आगे बढ़े। उनको पता है कि तेल से नहीं गुजारा होना अब हमारा।
नहीं ऑटो के लाइसेंस तो पाकिस्तान में भी ढेर है। पाकिस्तान में देखिए मेरी बात सुने ना, मैं वही देखिए जो मेन चीज़ है, मोहम्मद बिन सलमान के आने के बाद उनकी पॉलिसियां बदली हैं।
मैं सऊदीया की बात कर रही हूँ भाई,
बहुत बड़ा सिटी भी बन रहा है, आपको पता होगा, वो बन रहा है ना, ठीक है, और वो भी बन रहा है, सब कुछ हो रहा है, मगर अब उस तरीके से उनके ऊपर वो तनकीद नहीं हो रही जो बहुत पहले होती थी, बल्कि आज से दो साल पहले होती थी।
नियोम सिटी
इंसानी हकूक वाले वो डंडे लेके उनके पीछे पड़े होते थे। तो जब देखें मेन रीज़न जो है ना, मेन इशू, जब तक हम हमारे यहाँ पे इस्लाम का नाम लेने वाले हैं ना, हमें कोई नहीं मानेगा। आपके वर्ल्ड के जितने ममालिक हैं उनका इस्लाम से तो कोई तल्लुक नहीं है, हमारा तो है, हम मुसलमान तो है ना, कलमा तो हम पढ़ते हैं।
हमारा है, शरिया लो नाफिज है यहाँ,
नहीं वो नाफज वो नाफज नहीं है, वो एक अलहदा बात है।
नहीं कलमा सब पढ़ते हैं।
मगर मगर देखें मेरी बात सुने, हम मुसलमान तो है ना, यहाँ पे कोई है जो मुसलमान नहीं है? कलमा सब पढ़ते हैं ना, आप लोग सब पढ़ रहे हैं। हाँ हमारे ऊपर हमने नाफज उस तरीके से कर नहीं सके जो हमें करना चाहिए था, नहीं किया हमने।
अफगानिस्तान में है ना प्रॉपर शरिया लो, है कि नहीं है?
बिल्कुल है, है ये अफगानिस्तान को जितना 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 तालिबान, मैं तालिबान को कभी भी सही नहीं कहता, बिल्कुल गलत है, उनकी उनकी पॉलिसियां औरतों के लिए इंतहाई गलत हैं।
अमेरिका निकल चुका है वहां से।
आप एक 53 परसेंट की आबादी को आप घरों में नहीं बैठा सकते।
चलिए, कम से कम बाकी चीजों से मैं सहमत नहीं हूं, लेकिन आपकी इस बात से मैं सहमत हूं कि एक पाकिस्तानी ने यह बोला तो सही कि तालिबान जो महिलाओं के साथ, औरतों के साथ कर रहा है वो ठीक नहीं है। ये बात हम भी कहते हैं। इसके लिए आपको धन्यवाद देना बनता है कि कम से कम आपने ये बात कही, वरना सारे पाकिस्तानी कहते हैं नहीं, नहीं अफगानिस्तान में देखो, अफगानिस्तान वाला, तो अफगानिस्तान के लॉ लागू करो ना, शरिया लॉ लागू करो फिर तो ये निमरा और बाकी जो इनकी बेटी होगी या इनकी बहन होगी वो सब बाहर निकलना बंद हो जाएगा सबका। क्या आप इसके लिए तैयार हैं? तो इसीलिए डबल स्टैंडर्ड वाली बातें मत करिए। और इन्होंने बहुत सही बात कही है, इन्होंने बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट सटीक बात की, इस बात के लिए सपोर्ट करता हूं मैं इनको।
आपने उनको, अगर आपने तरक्की करनी है तो उनको आपको साथ साथ लेके आना पड़ेगा, रिस्पेक्ट देनी पड़ेगी, जो चीज़ें होती हैं हमारे यहाँ पे उनको ख़त्म करना पड़ेगा, ठीक है, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। हमें क्यों टारगेट किया जाता है? हमें टारगेट करने की रीज़न सिर्फ एक है, हम मुसलमान मुल्क हैं। आज हम बदल जाएं।
एक बात मैं आपको बोलना चाहूंगी, देखिए इस्लामिक कंट्री है वो आपकी बात ठीक है, हमने इस्लाम के नाम पर ही मुल्क अलग किया था, लेकिन मेरी बात सुन ले, सवाल तो पूरा होने दे, सवाल तो पूरा होने दे।
नेपाल में, भूटान में, जी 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 जी,
अभी वर्ल्ड का टारगेट है इकोनॉमी, मुस्लिम कंट्रीज तो बहुत है, ओआईसी सत्तावन ममालिक में मबनी है, मुस्लिम कंट्रीज बहुत है और वो अपनी अपनी तरक्की में मशहूर है, मसरूफ है। हम लोगों को यही चीज़ मार गई, अब शुरू से लेकर अभी तक हम यही कहते रह गए, उसकी आंख हम पर है, इसकी आंख हम पर है, ये हमें आगे नहीं बढ़ने दे रहा, वो हमें आगे नहीं बढ़ने दे रहा।
नेपाल,
भाई मुझे वो पॉलिसी बताओ जो मुल्क में हमने अपने मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए की हो, हमने आंख दिखाई हो किसी को।
देखिए मेरी बात सुने, मैं जो बात कर रहा हूँ ना, नेपाल और भूटान, क्या भूटान में मुसलमानों को जिंदा नहीं जलाया गया? उनकी कोई मजम्मत की? उनके ऊपर किसी ने अटैक किया? उनके ऊपर हमला किया? अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा कि यह गलत हो रहा है? कोई एक बयान मुझे अक़वाम मुत्तहिदा का बता दें जिसमें उन्होंने उसकी मजम्मत की हो। क्यों नहीं की? वहाँ मुसलमानों को मारा जा रहा था। आप और भी जगहों पे जाके देख लें, और भी ममालिक में देख लें, क्या जो बाकी और डिफरेंट जो आपके आ, आ, कुछ और ममालिक हैं, मुझे भी जहन से नाम नहीं आ रहे।
मुझे सिर्फ एक बात बताएं, आप मिसाल दे रहे हैं इधर उधर की, मुझे बताएं हम इस्लामिक कंट्री है, सऊदीया भी इस्लामिक कंट्री है, ठीक है, इस्लाम का गढ़ माना जाता है। आपके मुताबिक अगर हमें टारगेट किया जा रहा है मुसलमानों को, हम वही कंट्री है ना जो सऊदीया से लोन डिमांड करती है। सऊदी सऊदीया अब इतनी हैसियत तो रखता है ना कि हमें लोन दे, हमारी मदद करे, वो भी मुस्लिम कंट्री है, तो वो इतना आगे कैसे बढ़ गया कि आज हम उनसे लोन की डिमांड करते हैं, हमें आंखें दिखाते हैं वो।
नहीं, सऊदीया देखें शुरू से जब से पाकिस्तान बना हुआ है ना, उस वक्त भी सऊदीया हमसे बहुत आगे था। उनके पास तेल है, उनके पास सोना है, और और फिर नहीं देखें उन, उन उनके पास भी बहुत कुछ है।
चार मौसम है हमारे पास, जमीन है, पहाड़ है, पानी है, दरिया है, सब है हमारे पास।
अगर आप उनके ताइफ में जाएं तो उनके पास भी बर्फ़ है।
एक मिनट, वीडियो नहीं बनाना अब, मैं सेकंड टाइम नहीं बोलूंगी।
यार ये ऐसा ना करें। अच्छा, सऊदीया के पास भी सारा कुछ है, हर चीज़ है, मगर अगेन वही बात, सॉरी आपने सवाल क्या किया था अभी?
लोन हम मांगते हैं ना उनसे, तो वो हाँ ये
हाँ, लोन मांगते हैं। देखें, जब पाकिस्तान बना, सऊदीया थोड़ा सा वीक था, मगर उनके पास तेल था, हमारे पास कुछ भी नहीं था। एक ज़माने में हम बहुत आगे चले गए,
एशियन टाइगर बनने वाले।
बन रहे थे ना, मगर क्या हुआ, क्यों नहीं बने हम? मसाइल क्या आए हैं?
तो अगर उनको वीटो पावर मिल जाती है तो इससे उन वो और कितना स्ट्रॉन्ग दिखेंगे?
देखें, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे। आप उनको वीटो पावर मिलती है तो आपको आपका जीना हराम हो जाएगा। आप देख लें ज़रा, होगा कि नहीं?
कितना को?
मेरा मेरा नहीं ख्याल कि वो आपको छोड़ेंगे। इकोनॉमिकली तो इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त इंडिया हमसे बहुत आगे जा चुका है। रीज़न आपको भी पता है, वहाँ जमहूरियत है, यहाँ जमहूरियत को चलने, अगर कोई जमहूरियत आती भी है ना तो उसके पीछे लगामें किसी और की होती हैं।
सर, अब हम हमारा कोई भी मसला होता है हम अकवाम मुत्तहिदा में लेकर जाते हैं, तो जब उनको वीटो पावर मिलेगी तो इस चीज़ को कैसे अफेक्ट होगा?
कल बिलावल बड़े अच्छे लीडर हैं और बड़ा अच्छा बोलते हैं। कल उन्होंने एक जलसा किया लाहौर में और बड़ी क्लियर लोगों ने बताया दो दो हज़ार रुपये में हम वहाँ पे बंदे लेके जाएंगे।
अच्छा,
थर्टी फाइव थाउजेंड फी घर उस इलाके में लोगों को दिया जा रहा है। क्यों आप क्यों जो है फेयर तरीके से नहीं आते? अच्छा, जब एक बंदा पैंतीस हज़ार देगा फी घर, और अगर फ़र्ज़ करते हैं वो बीस हज़ार दस हज़ार घरों को वो पैसे देता है, तो वो क्या करेगा? वो कल को लूट नहीं डालेगा? वो जो इतना पैसा एक अरब दो अरब रुपया लगा रहा है, और गरीब बंदे का तो सियासत में आना मुश्किल हो चुका है, अब आ ही नहीं सकता। पहले तो चले बिरयानी पे लोग वोट देते थे ना, अब बिरयानी से मेरिट है ही नहीं है, मेरिट तो ख़त्म हो चुका है, ठीक है।
मेरिट कुछ भी नहीं है अब।
और आपने
अगला सवाल मैंने किया था कि हम अपना हर मसला अकवाम मुत्तहिदा में लेकर जाते हैं, लेकिन जब उनको वीटो पावर मिल जाएगी तो इस चीज़ का कितना इफेक्ट होगा इस सिनेरियो?
देखें जी, हम अपना एक मसला लेके गए थे कश्मीर का, वो तो आज तक हल नहीं हुआ। उसमें तो कभी वीटो कर देता है, रूस कर देता है। अब देखें ना, जब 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 जब
लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, अगर हम अकवाम मुत्तहिदा का चार्टर पढ़े ना, उसका कश्मीर से रिलेटेड, तो उनका पहला रूल हम पर लागू होता है और हम उस रूल को फॉलो नहीं कर सकते।
कौन सा कौन सा वीटो पावर तो इंडिया को मिल गई तो हमारा तो जीना आराम हो जाएगा, ये तो आप देख लें। रशिया के पास वीटो पावर थी और हम हम जो भी मसला अपना वहां पे लेके गए हैं ना, तो रशिया वीटो करता था इंडिया को सपोर्ट करने के लिए, करता रहे ना। तो अगर इंडिया के पास डायरेक्ट आ गई तो इंडिया तो हमें छोड़ेगा नहीं, और उसने हमें छोड़ना भी नहीं है।
तो हम उस काबिल बने ना कि हम उनको काउंटर करें।
इंडिया देखें, आप आपको याद है 1986 में जब जनरल ज़िया की हुकूमत थी, तो उस वक़्त इंडिया अपनी फौजें बॉर्डर पे ले आया था और जनरल ज़िया क्रिकेट डिप्लोमेसी पे वहाँ पे गए और उन्होंने कहा कि मेरे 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 पास मेरे पास जो है ना वो एटम बम है, तो वो फिर इंडिया अपनी पीछे लेके चला गया था, ठीक है।
स्टेट विजिट के लिए गए थे।
अगर यही चीज़ अगर हमारे पास एटम बम ना हो तो ये इंडिया आपको जीने भी नहीं देगा।
एटम बम ठीक है, हम एक एटमी ताकत है, ठीक है, इकोनॉमी की ताकत भी तो बन जाए ना, हम डिजर्व करते हैं ना, माशी ताकत भी बने।
बनना चाहिए ना, बनना चाहिए, बनना चाहिए, बनना चाहिए।
तो भाई साहब ये बताइए कि जब 1999 की करगिल वॉर चल रही थी तो एटम बम कौन से गुफा में आपने घुसा के रखे हुए थे? निकाले क्यों नहीं आपने? क्यों नहीं निकाले? निकालते तो सही। और क्या इंडिया को 99 की वॉर में पता नहीं था कि आपके पास एटम बम है? पता था ना, फिर भी लड़े ना हम, ठोका ना हमने आपको। नवाज शरीफ को जाना पड़ा ना क्लिंटन के पास पैर पकड़ने के, भैया जान छुड़ा दो, जान छुड़ा दो। अच्छा ये बात मैं नहीं बोलता भाई, मैं बोलूंगा तो शायद आपको विश्वास नहीं होगा, इसलिए लगे हाथ सबूत भी देता हूं। आपके आईएसआई के फॉर्मर चीफ रहे हैं, उन्होंने बोला है, सुनिए।
कारगिल एक मिस एडवेंचर है, लेकिन कहा जाता है कि नहीं, मियां नवाज शरीफ को जाना पड़ा अमेरिका और वहां से अमेरिकन को माफी मांगनी पड़ी कि भाई हमारा कोई रास्ता निकाल दो क्योंकि हमारी फौज को पिस्पाई होनी।
जी, इसका मैं बैकग्राउंड बताऊं कि ये कहा जाता है कि नवाज शरीफ जो था वो चला गया अमेरिका और जो कुछ हमने जीता था लड़ाई में वो डिस्कशन टेबल पर हार करके आ गया। ये परवेज मुशर्रफ साहब का स्टांस था। एक्चुअली ये हुआ कि नवाज शरीफ साहब को मिन्नतें करके परवेज मुशर्रफ ने भिजवाया क्योंकि वहां पसपाई हो रही थी। महमूद को हम, मैंने और परवेज मुशर्रफ ने, ये शायद दो जून, दो जुलाई थी या पहली जुलाई थी, हमने उसको ड्रेसिंग डाउन दी कि ये क्या हो रहा है और तुम यहाँ क्या कर रहे हो। उसकी टांगें कांप रही थी। उसको हमने कहा तुम जाओ वहां जाके बैठो जहां लड़ाई हो रही है। उसने कहा रात को मैं कैसे चले जाऊं? हमने कहा नहीं हेलीकॉप्टर लेकर रात को जाओ। उसने कहा वो क्रैश हो जाएगा। हमने कहा हो जाने दो crash, you don't deserve to live. ये हाल था महमूद का उस वक्त।
तो मुशर्रफ रिक्वेस्टेड नवाज शरीफ
ही रिक्वेस्टेड कि जी आप जाएं और इंटरवीन करवाएं इसको, क्लिंटन से इंटरवीन करवाएं।
अमेरिका जाएं
उन लोगों ने अच्छा उस वक्त फिर ये ब्रीफ करने के लिए उन्होंने हमें बुलाया इधर चकलाला, मैं और परवेज मुशर्रफ दोनों ने जाके इसको ब्रीफ किया। और चाहिए ये था कि इसको साथ लेके जाते, वो नहीं इसको साथ लेके गए। और जो ही वो चले गए इसने एकदम शुरू कर दिया ये प्रोपेगेंडा कि हम तो जीत रहे थे, अब ये चला गया, हमें वहां जाके एक्सेप्ट कर लेगा।
तो आप ये कहना चाह रहे हैं ये शख्स दोगला है?
बहुत दोगला है, बहुत दोगला और झूठा। इस किस्म के झूठ बोल के सारी मतलब नौ साल ये तो स्याह सफेद का मालिक था, जो चाहता था ये कहलवा देता था और उसी के ऊपर सारी पब्लिक ने उसको बिलीव भी कर लिया।
सुन लिया? अब ये मत कहना कि आईएसआई का चीफ भी जो था वो गद्दार था, समझे आप? एटम बम का डर दिखाते हैं। एटम बम का डर होता तो बालाकोट में जाके स्ट्राइक करते हैं हम।
वो हमें बनना चाहिए, मगर हम नहीं बन रहे। रीज़न क्या है? रीज़न क्या है? क्या देखिए, आप सोचें, खुद सोचें, क्या हमारी आवाम बनना चाहती है? आप एक फैक्ट्री लगा लें, यहाँ से कोई बंदा उठ के, कारोबारी लोग होंगे, फैक्ट्री लगा लें आप, आपका जीना हराम करके रख देते हैं मजदूर, एडवांस मुख्तलिफ चीज़ें, ऐसे नहीं। आप आप यहाँ से पाकिस्तान से बाहर चीज़ें बेचते हैं, फ़र्ज़ करें आप चावल बेचते हैं तो 10 साल पुराना चावल बीच में डाल के पैक करके बेच देंगे, तो देखिए फिर हम कैसे बनेंगे? ऐसे तो नहीं हम बन सकते ना। इसके लिए हमें, हम आवाम को भी हमें ठीक होना पड़ेगा।
तो आपकी कमजोरी है ना, आप कमजोर हैं, आप बेईमान हैं, आप मक्कार हैं, आप लालची हैं। दुनिया को मत कहने की साजिश करती है दुनिया आपके खिलाफ, आप मुसलमान हैं इसलिए। टर्की नाटो में है कि नहीं? टर्की एक मुस्लिम कंट्री है ना, नाटो में है ना। बाकी मुस्लिम कंट्रीज हैं वो नहीं है। कतर है, सऊदी है, यूएई है, ओमान है, इंडोनेशिया है, मलेशिया है, वो भी तो मुस्लिम कंट्रीज हैं। उनके खिलाफ तो साजिशें नहीं होती हैं और वो बड़े खुशहाल भी हैं, वो इस्लामिक कंट्रीज भी हैं, अपने हिसाब से बिजनेस भी कर रही हैं, उनकी इकॉनमी भी आपसे बहुत बेहतर है। हर चीज की टोपी ट्रांसफर कर दो भैया, हर चीज की टोपी ट्रांसफर कर दो।
हम यहाँ पे अभी आप दस रुपये फेंकें, यहाँ पे आप दस रुपये यहाँ पे फेंकें, आप देखिएगा कोई बंदा आएगा वो ऐसे खड़ा हो जाएगा, जब तक दाएं बाएं नहीं होगा खड़ा रहेगा दस रुपये के लिए। आप किसी को दस रुपये उधार दे दें, वो आपको देगा नहीं, वो आपकी गली बदल के ना वो दूर से गुजर के जाएगा और गर्मियों में उसको चाहे जाके पेप्सी पीनी पड़े उसके, वो दूर से जाने, दस रुपये आपको वापस नहीं करेगा।
सही बात है, ये बेईमानी और ये सारी चीजें ही हमें ले डूबी। आपकी बात बिल्कुल सही है।
मिन हैसुल कौम हमें बदलना पड़ेगा। जब तक हम मिन हैसुल कौम नहीं बदलते, हम अपने रोज़मर्रा के मामलात में ईमानदारी नहीं करते, उस वक्त आपकी बात सही है, आपने सही कहा, शरीयत ये हमारी बुरी हालत है, हम मुसलमान हैं, इसमें कोई शक नहीं है।
किसको शक है भाई? हमें भी कोई शक नहीं है। तो ये बार बार बताना क्यों पड़ता है आप लोगों को कि हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं? यानी कि आपको ही कहीं ना कहीं शक है, आपको अपनी पहचान की शक है कि बताना पड़ता है, सर्टिफिकेट देना पड़ता है कि अरे हम मुसलमान हैं भाई, अरे हम मुसलमान हैं भाई।
बेशक वो पॉलिटिकली ठीक नहीं है हमारे लिए इंटरनेशनल, लेकिन इकोनॉमी हमारी बेहतर हुई। इसी तरह यही है कि जब तक पॉलिटिकली एक स्टेबल गवर्नमेंट नहीं आती तब तक इस तरह का कोई भी सिचुएशन नहीं होगी।
मुझे बताएं, उनको वीटो पावर के लिए सिलेक्ट किया जा रहा है, जैसा कि एलॉन मस्क ने बोला कि इनको वीटो पावर मिलनी चाहिए है। अभी क्या बोलते हैं, उनका मुकाबला तो चाइना के साथ हो रहा है, अगर उनको वीटो पावर मिल जाती है तो वो और कितना स्ट्रांग हो जाएंगे।
देखिए, इंडिया जितना भी स्ट्रांग हो सके वो चाइना को कम्पीट अभी बहुत दूर है चाइना से। चाइना अमेरिका या रशिया से बहुत दूर है।
आपको पता है रशिया से ज़्यादा इकोनॉमी है भारत की, पांचवें नंबर की, दुनिया की पांचवें नंबर की बड़ी इकोनॉमी है भारत।
भारत की दुनिया की चौथे नंबर की बड़ी इकॉनमी है,
पांचवें नंबर की, अभी चौथे पे नहीं आई।
अभी चौथे पे नहीं आई। लेकिन ना देखें ना जी, जो रशिया है ना, रशिया एक्चुअली ना वॉर में है। रशिया को डेढ़ साल हो गया वो यूक्रेन के साथ जंग में। जब भी कोई मुल्क के स्टेट जंग भी हालत में चल जाती है ना, वॉर में चल जाती है, तो जो ट्रेड है ना वो अप साइड होने के बजाय डाउन साइड चलने लग जाता है।
क्या आपको पता है चाइना से बहुत सी इंडस्ट्री शिफ्ट हो चुकी है टुवर्ड्स इंडिया।
वो मुझे पता है टेस्ला इंडिया में अपना प्लांट लगा रहा है, एप्पल अपना प्लांट लगा रहा है, वो इस चीज़ का मुझे आइडिया है, लगा लिया है। लेकिन अभी तक चाइना के पास बहुत सारी चीज़ें हैं, इंडिया टेक्नोलॉजिकली आगे जा रहा है टूवर्ड्स, लेकिन बहुत सारी चीज़ें चाइना हर चीज़ में आगे है, इंडिया भी हर चीज़ में आगे नहीं। अभी बहुत सारे अगर हम इंडिया में देखें खालिस्तान तहरीक चल रही है, अगर सदर्न इंडिया में देखें हैदराबाद दक्कन में बहुत सारी राइवलरीज टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन चल रही हैं, बंगाल में बहुत सारी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन चल रही हैं।
भाई तू एक यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बता जो भारत में है, और मैं तेरे अखबार की रिपोर्ट दिखाता हूं, 139 कंफर्म यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट तेरे यहां हैं। तेरे यहां सैकड़ों टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस चल रही हैं यूएन डेजिग्नेटेड, तू भारत में गिना। हवा हवाई बातें मत कर, क्या करे यार, कोई सबूत दे, कोई रेफरेंस दे, वरना लल्लू साबित हो जाएगा तू, पाकिस्तानी पप्पू साबित हो जाएगा तू, और हम सब बैठ के यहां पर तुझ पे हंसेंगे कि देखो इसको तो पता ही नहीं है कुछ भी, दाएं बाएं में बोलता है।
तो खालिस्तान है जो पंजाब इंडिया में, वो तो बहुत सारी स्ट्रॉन्ग है। दूसरे इंडिया कॉन्स्टेंटली कश्मीर इशू में है, तो इंडिया को भी वो इन उस पोजीशन में पहुंचने के लिए यहाँ से बहुत आगे जाना पड़ेगा।
अच्छा, इन सारे आप जो कह रहे हैं खालिस्तान की तहरीक कनाडा में ज़्यादा है, फॉरेन कंट्रीज में जो है वहाँ पर है वो तहरीक। और आप दूसरी दूसरे आपने सूबों की बात की, दूसरे स्टेट्स की बात की है। देखिए प्रोटेस्ट जो ऑपोजिशन भी होते हैं वो तो लोग किसी भी कंट्री में होते हैं, वो तो हमारे भी यहाँ पर चल रहा है, आपको भी पता है डिफरेंट सूबों में प्रोटेस्ट चल रहा है तो वो तो होते हैं, लेकिन उस कंट्री वो डेवलपमेंट कितनी कर रहे हैं, सबको साथ लेकर कितना चल रहे हैं, काम कितना कर रहे हैं, वो मैटर करता है।
नहीं नहीं, ये तो बहुत मैटर है, इंडिया बहुत काम कर रहा है, लेकिन जिस स्टेज पे आप कह रहे हैं ना इंडिया भी पहुंच जाएगा, उस पर इंडिया में भी बहुत फासला है। इंडिया में भी चला जाए, में भी ना आ जाए, क्योंकि जो अगली गवर्नमेंट इलेक्शन इंडिया में भी आने वाले हैं, पता नहीं ये क्या नरेंद्र मोदी बनता है कि नहीं, अगर सो बनाई तो बहुत आगे जाएगा। लेकिन जो सी असल में ना कनाडा में वो इसलिए चल रही है कि कनाडा में एक इनका लीडर, असल प्रोटेस्ट इंडिया में ही चल रहा है, इंडिया पंजाब में ही प्रोटेस्ट है, कैनेडा उसका एक लीडर कनाडा में खालिस्तान मूवमेंट का इन्होंने मर्डर कर दिया।
पन्नू की बात कर रहे हैं, पन्नू की बात कर रहे हैं, मुझे पता है, मैंने पूरी हिस्ट्री पढ़ी थी इसकी। वो तहरीक जो है वो फॉरेन कंट्रीज में ज़्यादा, खैर हम हम अभी खालिस्तान पे बात नहीं करी, हम बात करते हैं वीटो पावर पे। तो ये क्या वजह है कि चाइना हमेशा खलल पैदा करता है, दखल।
अंदाजी करता है कि भारत को वीटो पावर ना मिले, लेकिन वर्ल्ड फिर भी चाह रही है कि उनको वीटो पावर मिले।
देखिए जी, चाइना में वर्ल्ड की, चाइना के पास एक मोनोपोली है पूरी दुनिया में। चाइना पूरी दुनिया को इकोनॉमिकली रूल कर रहा है। हर प्रोडक्ट हर प्रोडक्ट हम जहाँ पे इस टाइम खड़े हैं, यहाँ पे भी आपको 99 परसेंट प्रोडक्ट है वो चाइनीज़ मिलेंगी। वो चाइनीज़ उस
ये जो आपने
लेकिन यार ये हमारे भारत में तो नहीं है कि इतने सारे प्रोडक्ट चाइनीज मिलेंगे। हाँ, हम चाइना के साथ बिजनेस करते हैं, लेकिन हम तो मेड इन इंडिया प्रोडक्ट ज्यादा यूज करते हैं। तो पूरी दुनिया में भारत नहीं आता क्या? इतना बड़ा देश है, सातवां सबसे बड़ा देश है दुनिया का, है? मैं ये नहीं कह रहा कि हमारे यहाँ मेड इन चाइना चीजें नहीं मिलती है, मिलती है मेड इन चाइना, लेकिन हम उनकी संख्या धीरे धीरे कम करते चले गए हैं। पिछले दस सालों में अगर आप देखेंगे तो अगर पिछले दस सालों में हम 50 परसेंट मेड इन चाइना चीजें यूज कर रहे थे तो आज वो 25 परसेंट पे आ गया है। आपके यहाँ उल्टा हुआ है, आपके यहाँ जो आप 20 परसेंट मेड इन चाइना चीज यूज करते हो आज 100 परसेंट यूज करते हो। ये फर्क है, पता ही नहीं तुम्हें कुछ।
कोट भी पहना ये भी चाइना का हो, ये माइक चाइना का है,
नहीं, ये चाइना का नहीं है, ये कोड नहीं है चाइना का, ये फ्रांस का है, लेकिन ये माइक ज़रूर चाइना के। इस पर देखिए ना, चाइना एक इकोनॉमिकली रूल कर रहा है। अमेरिका को डर है कि चाइना सुपर पावर ना बन जाए। अमेरिकन डॉलर ख़त्म करके चाइनीज़ येन को चाइना आगे लाने की कोशिश कर रहा है। अमेरिका इस जारे में है। अमेरिका के पास अगर इस एरिया में कोई पावर है तो वो इंडिया है। अगर अमेरिका इंडिया को प्रमोट नहीं करेगा, यूरोप इंडिया को प्रमोट नहीं करेगा, पाकिस्तान को वो नहीं कर सकते। पाकिस्तान ऑलरेडी चाइना का दोस्त है। पाकिस्तान जब चाइना के साथ जुड़ा तो उन्होंने ऑब्वियसली इंडिया को अपने साथ जोड़ने इस
देखिए अभी हमें ना आप तरक्की की रेस से बाहर ही समझे, क्योंकि हम कोई काम नहीं कर रहे बिल्कुल भी, जो सीधी सी बात है। तो अभी हम किसी का टारगेट पे भी नहीं है,
बिल्कुल अभी हम बहुत पीछे हैं, हमें बहुत सारा टाइम लगेगा, लेकिन hope so hope so time changes everything इंशाल्लाह।
बहुत पीछे हैं। अच्छा, आपने बोला है कि चाइना को काउंटर करने
बंदे का एक पर्सनल ओपिनियन होता है। मेरे एनालिसिस के मुताबिक कश्मीर इशू को ना पाकिस्तान रिजॉल्व करना चाहता है ना इंडिया रिजॉल्व करना चाहता है, जो इन दोनों मुल्क की सबसे बड़ी जहाँ से ये इनकम जनरेट करते हैं। एक हम खुद इस इशू को सॉल्व नहीं करना चाहते, नहीं तो कश्मीर इतना बड़ा। और दूसरी बात है, अगर हम देखें जी, हम पचहत्तर साल से हम बोल रहे हैं हमने बांग्लादेश आज़ाद करवा लिया, अलहदा करवा लिया, वो नहीं मैटर कर रहा ना यूनाइटेड नेशंस पे। रशिया को उसने कहा तुम यूक्रेन पे हमला करो, हम एटम बम गिरा देंगे। डेढ़ साल हो रहा है उसने यूक्रेन का पता नहीं twenty five twenty percent area capture कर लिया। कुछ भी नहीं है, सब एवं बस जियो पॉलिटिकल बातें हैं, इनका रियलिटी से के साथ कोई एग्जिस्टेंस नहीं होती। सब एक हम जो मिडिल क्लास लोग हैं इनके लिए एक स्टोरीज बिल्टअप होती हैं जो मीडिया में बता रहा होता है, जो on the spot on the table जो सी ग्राउंड ऑन द reality.
लेकिन सर वीडियोस आती हैं कि यहाँ पर जो है इनकी वॉर शुरू हो गई है, या ये खबर जो रिपोर्ट्स आती है, फिर वो वो झूठी तो नहीं हो सकती ना?
नहीं नहीं, वो झूठी नहीं है। मैं मुझे अच्छी तरह याद है, मैं टू थाउजेंड एटीन में गया था कश्मीर लाइन ऑफ कंट्रोल के जो सा सेकंड पार्ट एलओसी पे गया हूँ, तो मैंने उसे कहा कि एक दोस्त था मेरा, मैंने कहा कि यार ये क्या सिस्टम है मुझे बताओ ज़रा। वो कहता सिस्टम ये है तो बस नीचे बैठ जाओ। वो दो घंटे हम बैठे हैं तो फायरिंग होने लग गई है। ये वहाँ पे एक रूटीन मैटर है जी, फायरिंग है, जो क्रॉस फायरिंग है वो चल रही है। मैं आपको कहा ये सिर्फ एक बिज़नेस है, दुनिया का सबसे बड़ा बिजनेस, बड़ों बिजनेस में से सबसे बड़ा नहीं, बड़े वेपन्स का बिजनेस है। अमेरिका की सबसे बड़ी एक्सपोर्ट वेपन्स की है, रशिया वेपन्स एक्सपोर्ट कर रहा है। वेपन्स को इस बिज़नेस को रन करने के लिए देखें ना, कहीं पे वार तो होनी चाहिए। हमने फ़लस्तीन में जंग लगाई हुई है, हमने इराक में जंग लगाई है, हमने यूक्रेन में लगाई है, हमने इंडिया में लगाई है। ये तो चलना है ना जी, बिज़नेस तो करना है।
चलो दोस्तों वीडियो खत्म हो गया। और तो मत खरीदो ना हथियार यार, मत कराओ बिजनेस उनका, बढ़ाओ मत, हैं। बाकी आपने कहा कि जी जम्मू कश्मीर से दोनों बड़ा कमाते हैं, कमाते हैं। सुनो, तुम कमाते हो तो तुम उनके पांच रुपए उनकी जमीन का इस्तेमाल करो, उनकी पानी का इस्तेमाल करो, पांच रुपए यूनिट बिजली बनाओ और उनको वापस चालीस रुपए यूनिट बेचते हो। हमने पिछली बार बजट दिया है फोर्टीन बिलियन डॉलर्स का, जो आपको आईएमएफ का पैकेज मिल रहा है ना, बेल आउट पैकेज, वो सेवन बिलियन डॉलर्स का है, उससे डबल तो हमने दिया है सिर्फ जम्मू कश्मीर को। अब बात करते हो तुम, जाओ पहले कुछ पढ़ो लिखो यार। देखिए बाकी बातें रही यूएनएससी में परमानेंट मेंबर बनने की और वीटो पावर की, तो देखिए हमारा राइट है, हम दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकॉनमी बन गए हैं और 2030 तक एस एंड पी का कहना है कि 2030 तक हम दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकॉनमी बन जाएंगे। हम दुनिया में सबसे ज्यादा आबादी वाले देश हैं, हम दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट हैं, हमारे पास पोटेंशियल है, हमारे पास स्किल्ड लेबर है, तो हमारा हक है यूएनएससी में परमानेंट मेंबरशिप लेने का, हमारा हक है। आप हमें इग्नोर नहीं कर सकते। और अगर एलन मस्क हों या बाकी लोग हों जो हमें सपोर्ट कर रहे हैं, चाहे अमेरिका हो चाहे फ्रांस हो, ये लोग जो सपोर्ट करना हमें इसी वजह से कर रहे हैं कि हमने अपने आप को उस लेवल के लिए तैयार कर लिया है, इकोनॉमिकली भी तैयार किया है हमने, इंडस्ट्रीज के लेवल पर भी तैयार किया है और बहुत सारी चीजें हमने की हैं। पूरी दुनिया में टेक कंपनीज पर हमारा कब्जा है इंडियंस का, और भविष्य जो है वो टेक कंपनीज का ही है। दुनिया तकनीक से ही चलनी है, बाकी वो जमाने लद गए। तो हमारा हक बनता है कि हम यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबर बने और वीटो पावर भी हमारे पास हो। आपने देखो कई जगह पे हमारे विदेश मंत्री कह चुके हैं कि ये तो बेकार है यूएन, किसी काम का नहीं है, आप जिद लेके बैठे हुए हो। तो कब तक बैठोगे भाई, कब तक? जब मेजोरिटी एक साथ आ जाएगी भारत के सपोर्ट में तो कोई रोक सकता है? और पाकिस्तान और पाकिस्तान की तो हैसियत ही नहीं है ना यार रोकने की, न पिद्दी न पिद्दी का शोरबा, कोई हैसियत नहीं ना पाकिस्तान के रोकने की।
पाकिस्तान न जी सेवन में है, न जी ट्वेंटी में है, कहीं है ही नहीं। तो औकात होगी तब तो आप भारत को रोकोगे। और भारत का तो बनता है भाई, हमने प्रूव किया पूरी दुनिया को। अभी देखिए कब तक चलता है। और आ, किसी न किसी दिन तो भाई यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को देना पड़ेगा, और नहीं तो हम डिबंक कर देंगे, डिफंक कर देंगे। अभी ब्रिक्स आगे बढ़ रहा है और भी कई चीजें हो रही हैं, तो सब कुछ इधर उधर उलट पलट होने वाला है। ग्लोबल साउथ की बात हो रही है, अभी बहुत कुछ हो रहा है, उसमें इकोनॉमी भी है, उसमें ट्रेड रूट भी है, उसमें आबादी भी है, बहुत कुछ है, मार्केट भी है। लेट्स सी, देखते रहिए आप। comment करके आप अपनी राय जरूर दें। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।